नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। नमक का बहुत सारे प्रयोग होते हैं, लेकिन नमक रखने का सबसे पहले तो तरीका आना चाहिए, क्योंकि नमक नकारात्मक शक्तियों को सोखता है। अब इस नमक को हम कैसे पॉजिटिव शक्तियाँ नमक में बनी रहे, क्योंकि नमक तो हम खाने में यूज करते हैं, खाना बनाते हैं। अगर नकारात्मक शक्तियों को सोखा हुआ नमक हम यूज करेंगे तो कहीं ना कहीं हमारा शरीर में नकारात्मक चीज़ें आ जाएंगी और हम बीमार हो सकते हैं। हमारा मन मस्तिष्क में एक खराब तरंगे आने के कारण हमारा मन डिस्टर्ब रह सकता है। इसलिए क्यों ना हम खाना जहाँ हम बनाते हैं उस नमक को ही पॉजिटिव बना लें, भाग्यवर्धक बना लें, लक्ष्मीवर्धक बना लें। दोस्तों, नमक को हम कहीं ना कहीं हर जगह यूज करते हैं, जैसे किचन में तो यूज होता ही है, हमारे घरों में पोछा भी लगाते हैं नमक मिले हुए पानी से। क्यों? क्योंकि इससे दरिद्रता दूर जाती है और घर में बरकत होती है। लेकिन बृहस्पतिवार के दिन पोछा लगाना ही नहीं चाहिए और नमक मिले हुए पानी से भी नहीं लगाना चाहिए। सप्ताह के बाकी के छः दिन आप पोछा लगा सकते हैं, इससे बरकत भी बनी रहती है और जीवन में आनंद रहता है, खुशियाँ रहती है, स्वास्थ्य उत्तम बना रहता है। दोस्तों, आपको जानकर शायद हैरानी होगी, लगे कि हाँ ये अंधविश्वास है, लेकिन ज्योतिष में घर की सुख समृद्धि के लिए नमक बहुत बड़ा एक लक्ष्मी कारक चीज़ है। अगर धन आपका घर में बराबर से नहीं आता है, व्यापारी हैं या कहीं वर्क करते हैं, तो कभी आपको आपके काम से आपको अच्छे इनकम होते हैं, कभी नहीं होते हैं। आप व्यापारी हैं, कभी दुकान अच्छा चलता है, कभी तो आपके ग्राहक ही नहीं आते हैं। तब ऐसे में क्या करेंगे, जैसे कि धन घर में हमेशा ही आता रहे, आप एक कांच के ग्लास में पानी ले लें। अब उसमें एक चम्मच नमक मिला के घर का नेतृत्व कोण में रख दें और उस ग्लास में आप रेड कलर का रिबन बांध दीजिएगा या फिर कागज़ लगा दीजिएगा। वैसे तो नियम है बल्ब लगाने का, पर सबके लिए ये संभव नहीं है, इसलिए हम ये नहीं कहेंगे आप बल्ब लगाइए। हाँ, ग्लास में रेड कलर का कागज़ वगैरह चिपका सकते हैं, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, या फिर रिबन बांध दें। ऐसा करने से भी ठीक रहेगा। आपको लगे कि ग्लास का पानी सूख रहा है, अब गर्मी का दिन है तो पानी सूखता ही है, तो उसमें थोड़ा सा पानी और डाल दें और एक महीने के बाद इस पानी को बेसिन में डालें या फिर फ्लश कर दें। ऐसा करने से आपके जीवन में जो नकारात्मकता भरी हुई है, धन आने के जो मार्ग हैं वो बंद हैं, ब्लॉकेज वो खुल जाएंगे। और ये जो आप उपाय फिर से दोहरा लीजिएगा, अगर नम, आपने जैसे नमक मिले हुए पानी को फेंका एक महीने के बाद, तो फिर से फ्रेश वाटर ऐसे ही नमक डाल के ज़रूर रख लीजिएगा। अब हम बात कर रहे हैं आपके किचन की। आप तो किचन में नमक रखते ही हैं। अब किचन में जब भी नमक रखें तो कांच के बर्तन में रखें, कभी भी प्लास्टिक के बर्तन में नहीं रखें। आप कांच के बर्तन में जैसे ही नमक रखिएगा आपके घर में धन आने लगेगा। लेकिन नमक, जैसा हमने कहा, नकारात्मक शक्तियों को सोखता है। अब इस शक्तियों को ना सोखे इसके लिए क्या करेंगे, नमक में चार पाँच लौंग डाल दें।
और ये लौंग आप खाना बनाइए आराम से, और जब भी लौंग आपके चम्मच में हाथों में आ जाता है तब ये लौंग वापस फिर नमक में डाल दें और खाना बनाइए मज़े से नमक से। नमक ख़त्म हो जाता है फिर से उसमें डाल दें, मन करे तो दूसरा लौंग फिर से डाल दें। पीछे वाला जो पहले का लौंग है उसे आप खाना बनाने में यूज कर सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लौंग करेगा क्या, वो नकारात्मक शक्तियों को खींचने नहीं देगा नमक को। और नमक हमेशा ही किचन में ढक के रखिएगा, ये नहीं कि ओपन है बर्तन कुछ देर पड़ा हुआ है, नहीं, यूज कीजिए फिर ढक दीजिए। इस उपाय से कभी धन की कमी नहीं होती है और घर के लोग पुष्ट रहते हैं, उनका मन बहुत प्रसन्नचित रहता है, खुशियाँ पलती हैं घर में। दोस्तों, हमेशा ही अपने बाथरूम में एक छोटे से कांच के कटोरी में नमक ज़रूर रखें, कहीं भी ऊंचा स्थान पे रख दें जिससे कि उसमें पानी वगैरह ना जाए। कुछ दिनों में वो खुद ही पानी पानी होने लगेगा, इसका मतलब है नमक ने नकारात्मक चीज़ों को सोख लिया है। अब इस नमक को आप फ्लश कर सकते हैं टॉयलेट में। इस तरह से फिर से आप चेंज करके नमक उसमें रख दें। पूरे घर का वास्तु दोष दूर करने के लिए ये सबसे बेस्ट उपाय है। वैसे तो इस नमक को आप पंद्रह दिनों में भी बदल सकते हैं। अ, दोस्तों, अगर आपका किसी कारण से टॉयलेट उत्तर पूर्व में हो, जहाँ पूजा स्थान होता है, कभी-कभी वास्तु दोष पहले के ज़माने के घर होते हैं तो कहीं भी लोग बना देते थे। बहुत लोग तो वास्तु दोष देखते थे लेकिन बहुत कोई नहीं देखता था, कहीं भी सुविधा हुआ बना दिए। अब ऐसे में क्या करेंगे, ये नमक कहीं ना कहीं नकारात्मक शक्तियों को सोखेगा और ये जो वास्तु दोष है इसको दूर करने में थोड़ी मदद करेगा। पर संभव हो अगर आपके घर में तो कहीं और बाथरूम लेटरिन बना लें, इस कोने से हटा लें, क्योंकि इस कोने में भगवान आपको आशीर्वाद देते हैं और आप गंदगी करेंगे तो कहीं ना कहीं जीवन में जो खुशियाँ आने वाली है उसमें अवरोध पैदा होती है। तो इन चीज़ों से बचिएगा। नमक का प्रयोग जीवन में ढेर सारी खुशियों को लाता है। अगर आपके घर में बिना मतलब के झगड़े लड़ाइयाँ होते हैं, आपकी वाइफ है, आपकी माँ है, बहन है, या आप ही दोनों में होते हैं, पति पत्नी में होते हैं, ऐसे में क्या करेंगे, आप अपने बेडरूम में खड़ा नमक यानी कि समुद्री नमक मार्केट में मिलता है, वो आप ला सकते हैं, या अगर नहीं है आपके पास तो कोई बात नहीं, जो नमक आप खाना बनाने में यूज करती हैं उसी को आप रख सकते हैं। वैसे ही कांच का कटोरी है तो अच्छी बात है, वरना कोई किसी भी बर्तन में आप रख दीजिएगा, पर भूल कर भी स्टील या लोहे के बर्तन में मत रखिएगा। और इसे कम से कम इस सप्ताह भर में चेंज कर दीजिएगा, पहले वाला फ्लश कर दें और फिर रख दें फ्रेश से। ऐसा करने से आप पति पत्नी में जो लड़ाइयाँ हैं वो नहीं होंगी, आपस में प्रेम बढ़ेगा। दोस्तों, घर में बरकत होती रहे, जीवन में ढेर सारी खुशियाँ आती रहे, इसके लिए हमने आपको ढेर सारे उपाय बताए। लेकिन क्या आपको पता है, अगर आप लंबे समय से बीमार हैं और बीमारी दवाई सूट नहीं कर रहा, राहु केतु की परेशानी जब होती है ना तो बीमारी समझ में नहीं आता, दवाई सूट नहीं करता है और लंबे समय तक लोग भोग लेते हैं, कम से कम एक महीना तो परेशान करता ही है। ऐसे में क्या करेंगे, जो बीमार हैं या जिनको ट्रीटमेंट की आवश्यकता है, दवाई सूट नहीं कर पा रहा है, चाहे वो मानसिक हो या शारीरिक रूप से बीमार हो, उनके सिरहाने नमक रखिए कांच के कटोरी में और ये नमक हर सप्ताह चेंज करते रहें, फ्लश करते रहें और फ्रेश नमक फिर से रख दें। आप देखिएगा कुछ ही दिनों में आपको लगने लगेगा हाँ उनके स्वास्थ्य में सुधार होना शुरू हो गया है। तो ये चीज़ें बहुत अच्छी हैं। वैसे अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं, बार बार नज़र दोष के शिकार हो जाते हैं, चोट चपेट लगते हैं, तब ऐसे में बच्चों के सर से अपने बाएं हथेली में नमक थोड़ा सा लेकर सात बार बार कर बेसिन में डाल दें, पानी खोल दें। ऐसा करने से बच्चों का नकारात्मक ऊर्जाएं जो शक्तियां हैं वो दूर हो जाएंगी और आपके बच्चे पहले की तरह खेलने कूदने मुस्कुराने लगेंगे। दोस्तों, जब भी आप भोजन करते हैं, खाना बना हुआ है, ऊपर से नमक लेके मत खाइए। जब भी आपको लगे नमक कम है तो ऊपर से खाना भी है तो काला नमक या फिर सेंधा नमक लेकर खाएं, प्लेन वाइट नमक लेकर मत खाइए, नहीं तो ये शनि राहु केतु का दोष को बढ़ा देता है। तो ये इन उपायों को करके आप जीवन में आनंद तो पाएंगे ही, सारी सकारात्मक शक्तियाँ आपके पास आएंगी और घर में सुख समृद्धि भी बढ़ने लगेगा। अब हम बात करते हैं अगर आपके घर को नज़र लग गई है तब क्या करेंगे, क्योंकि ये चीज़ें भारत में बहुत ज़्यादा प्रचलित है कि नज़र दोष लगती है, लोगों का घर में नज़र लग गया, पूरे घर परिवार अस्त व्यस्त हो गया, हर कोई एक दूसरे से दूर दूर रहने लगा, कलह कलेश हो गया, अलगाव हो गए, भटकाव हो गए। तब करना है आपको एक, आपको डली वाला नमक मार्केट में मिलता है, ले आइएगा समुद्री नमक। एक लाल कपड़े में उसे बांध लें और शनिवार, रविवार, मंगलवार या जिस भी दिन आपको मौका मिले अपने मुख्य दरवाजे के बाहर की ओर से दाहिने साइड उसे बांध दें। ऐसा करने से घर में जो नकारात्मक चीज़ें हैं वो दूर हो जाएंगी और आपके घर में किसी की नज़र लगी होगी तो वो वापस उसी के पास चला जाएगा। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि आपको डर लगने लगा है, घर में भय लगता है, लगता है कोई पीछे है, अनजान शक्तियां हैं, तब ऐसे में क्या करेंगे, नमक जब भी आप नहाते हैं तो नमक एक चुटकी डाल दें, उसी पानी से नहाएं। ऐसा करने से डर नहीं लगेगा। और ये चीज़ें आप खासकर बच्चों के साथ ज़रूर करें, बच्चे आपके सुरक्षित बने रहेंगे चोट चपेट दुर्घटनाओं से और बच्चे स्वस्थ भी रहेंगे, किसी का नज़र भी नहीं लगेगा। अगर आप कारोबारी हैं, आपके कारोबार में मुनाफा नहीं हो रहा है, तो तब आप वही उपाय करें, लाल रंग के कपड़े में नमक बांधकर लटका दें अपने कारोबार स्थान पर भी। ऐसा करने से आपके कहीं ना कहीं आपके जीवन में जो नकारात्मक चीज़ें हैं वो दूर होंगी और बरकत होने लगेगा। रात में अगर आपको बुरे स्वप्न आते हैं तब क्या करेंगे, जब भी आप सोने जाते हैं उसके पहले हल्के से गुनगुने पानी में एक चुटकी नमक डालें, हाथ पैर धोएं और फिर सो जाएं। देखिएगा राहु केतु जो भी परेशानी दे रहा है, तनाव दे रहा है, नकारात्मक शक्तियां नींद में खलल डाल रही है, वो सभी दूर होना शुरू हो जाएगी।
इस तरह से जीवन में ढेर सारी शक्तियों, बुरी शक्तियों को आप भगा सकते हैं और अच्छी शक्तियों को ला सकते हैं। दोस्तों, बच्चों को तो स्नान कराना ही है, साथ ही आपके बच्चे बाहर रहते हैं, पढ़ाई करते हैं और उनका पढ़ाई में मन नहीं लगता है, बोलता है माँ अच्छा नहीं लग रहा है पढ़ने में, मूड नहीं आ रहा है, बहुत तरह की चीज़ें होती है। तब ऐसे में क्या करेंगे, आप अपने बच्चों को कहें कि जब भी ऐसा लगे, मन खिन्न हो, मन दुखी हो, परेशान हो, तब अपने हाथों में एक थोड़ा सा नमक लेके कुछ देर बैठ जाए, दो मिनट चार मिनट, और फिर बेसिन में डाल दे। देखिएगा आपके बच्चे खुद कहेंगे इस उपाय से उनको थोड़ा रिलैक्स तो महसूस हुआ ही, क्योंकि नमक जो आपके बच्चों के शरीर में नकारात्मक चीज़ें हैं उसे सोख लेता है और आपके बच्चे फ्रेश हो जाते हैं। ये उपाय आप खुद अपने साथ भी कर सकते हैं। जब भी लगे मानसिक टेंशन बहुत ज़्यादा हो गया है तब ये उपाय ज़रूर करें, आपका टेंशन भी दूर होगा और मन प्रसन्न रहेगा, आपका शरीर भी स्वस्थ रहेगा। तो दोस्तों, हमने ढेर सारी चीज़ें आपके साथ शेयर किए। हो सकता है आपको कुछ चीज़ें लगे कि ये अंधविश्वास है, लेकिन करके देखें, जीवन में लाभ ज़रूर होगा, क्योंकि चमत्कार होते हैं। फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। अगर वीडियो से लाभ होता है तो प्लीज़ लाइक कर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हर हर महादेव। फिर मिलेंगे।